वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स बंगाल विधान्स पर चुनाओ के दुसरे चलर में छीटपूट हिंसा के बीच सुबह साड़े नो बजे तक 15.72 फीर दिमत दानुआ चार जीलों की तीस सीटों के विभिन बूतों पर सुबह से ही मद्दताओं की भीड देखी गई इस बिच आरोप लगाने का दोर भी चल रहा है भाजपा ने आरोप लगाया है कि टीमसी का रेकरताओं ने पच्छमी मेदनीपूर के केस पूर में उसके पॉलिंग एजेंट पर हमला कर दिया है पॉलिंग एजेंट को अस्पताल ले जाया गया है भाजपा नेतातन में घोष की कार्ड में तोर फोर की गई है वहीं पॉलिस ने डेबरा के भाजपा मंडल अध्यक्छ मोहन सिंग को हिरासत में ले लिया है यहां से भाजपा उमिद्वार भारती गोष्ट ने टीमसी पर नावपारा में उनके पॉलिंग एजेंट को बूद पर जाने से रोकने का आरूप लगाया है पताते कि सुबे के चार जिलों की कूल ती सीटों के लिए वोट पड़ रहे हैं सुनिए वोटिंग से पहले नंदी ग्राम सीट से बिजेपी के उमिद्वार सुवेंदू अधिकारी ने क्या कुछ कहा है जीत मेरा तो नहीं बिजेपी पाटी का होगा विकास का होगा नरंद्र मोधी जी का होगा परिबर्तन का लहर पुरा बंगाल में चल रहा है बंगाल की लोग आसली परिबर्तन के लिए और डबल इंजिन सरकार के लिए वेट कर रहा है मौमता बेनाजी का गवर्मेंट बेरोजगारी इतना किया जूबा ने पूरा के पूरा इसके खिलाफ भोटिंग कर रहा है पिम किसान चालू नहीं क्या किसानों ने पूरा के पूरा जोल लगा दिया और पंचाइद में इतना धैंडली आमभन का रुप्या इतना धैंडली हुआ इतना कुराब सथ जो पूरा के पूरा के पूरा देश पूरा वाल का बंगाली पूरा देश का पलेटिस्यार उसका निगरा निगरानी तुष्टिकरन को परास्त किजिए विकास को जिता तो डेवरेस बिजेपी कैंडिडेट भारती होस्ट ने पूलिंग बूथ पर वोटरों को धमकी देने का आरोप लगाया है सुनिए इन्होंने इस दौरान क्या कुछ कहा है नौपरा, बूथ 22, अंचाल 1, पोलिंग एजेंड नोट एलाउट टो गेट इन और सिट उसको घराव करकर रख दिया देर सो गुंडा अभी मैंने पोलिस अब्जरवर को फोन लगाया फोन बज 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 गिया अभी मैंने बोला, मैंडम ने बोला, स्वाइकिंग फोर्स जा रहा है और भी कई दूसरे तक भी ऐसे इंसिदेंट वो रहे हैं बारुनिया, देर वोटर्स अगेटिंग इंफ्लेंस्ट उसको बहुत ही धंकी देके फिर पोलिंग बोत में गुसा रहा है बाहर दमकी फिर अंदर बेज रहा है लॉइन ओँ पनागेटिव व हैं का देके मीज़रोगाएव दिए प्रूस्टों हो all industry free and fair election election commission must rise up to the occasion and see that these incidents does not happen and if they do happen the striking force must respond in zero time zero tolerance minimum response time which is not happening we are waiting for one and a half hours in opera you